फाइनली मोटोरोला कंपनी ने अपना एक और नया स्मार्टफोन moto g85 को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ नथिंग यानी CMF phone ने भी अपना नया स्मार्टफोन CMF phone 1 को लॉन्च कर दिया। इन दोनों स्मार्टफोन के वजह से प्राइस में तो कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता, पर परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो बेटर हो जाता है CMF phone 1, क्योंकि एक तरफ moto g85 में Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ CMF phone 1 में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7300 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को CMF phone 1 में बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वही इन दोनों स्मार्टफोन के अगर antutu score की बात करी जाए तो एक तरफ CMF phone 1 का जो antutu score निकल के आता है वो सिक्स लैक्स फिफ्टी थाउजेंड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ moto g85 का जो antutu score निकल के आता है फोर लैक्स सेवेंटी फोर थाउजेंड निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ CMF phone 1 में 6.67 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले आप लोगों को फ्लैट देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ moto g85 में 6.67 इंच की full HD plus P OLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले आप लोगों को कर्व देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करिए तो अपने अपने प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में काफी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। एक तरफ CMF phone 1 के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को नहीं मिलता, पर फोन के बैक कैमरे से 4K video आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ moto g85 के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का लाइट 600 का सेंसर देखने को मिल जाता है, बाकी का दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को मिल जाता है, पर फोन के बैक कैमरे से सिर्फ फुल HD video ही आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो प्राइस में तो कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता, फिर भी सेल्फी के मामले में क्लियर विनर निकल के आता है मोटो का G85 32 megapixel का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ CMF phone 1 में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ CMF phone 1 में आप लोगों को ना ही स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट देखने को मिलता और डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। वही दूसरी तरफ moto g85 में स्टीरियो स्पीकर के साथ साथ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो एक तरफ CMF phone 1 में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 33 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ moto g85 में भी 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। 33 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग स्मार्टफोन से गेमिंग इतनी ज़्यादा नहीं करते हो, कर्व डिस्प्ले वाला एक अच्छा ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आप लोगों को moto g85 की तरफ जाना चाहिए। पर अगर आप लोग पर अगर आप लोग स्मार्टफोन से गेमिंग थोड़ी ज़्यादा करते हो, एक यूनिक डिजाइन वाला ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो CMF Phone 1 भी अपने प्राइस में बेस्ट है।